संवाद Live।
इस वीडियो को लाइक करें, हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन जरूर प्रेस करें हमारी न्यू वीडियो सबसे पहले देखने के लिए।
अच्छा सुनो, सब्सक्राइब करते वक्त ना घंटी बजा देना, ताकि जब मैं ऑनलाइन आऊँ तो तुम्हारे फोन की भी घंटी बजे।
दोस्तों, जब भी आप लोग हिंदी पढ़ते होंगे तो आपके मन में एक प्रश्न जरूर उठता होगा कि हिंदी शब्द की उत्पत्ति कैसे हुई, हिंदी शब्द कैसे बना, कहाँ से ये शब्द आया हम लोगों के बीच में और इसका नाम हिंदी ही क्यों रखा गया, कुछ और क्यों नहीं रखा गया। तो आइए आज हम जानते हैं कि हिंदी शब्द की व्युत्पत्ति किस प्रकार से हुई और कहाँ से यह शब्द साहित्य में आया। हिंदी शब्द हिंदी में इक प्रत्यय के योग से बना है। जब हम हिंदी में इक प्रत्यय लगाते हैं तो उससे इस शब्द की उत्पत्ति होती है। और 500 ईस्वी पूर्व में के आसपास में दारा प्रथम के समय में सिंधु क्षेत्र जो था ईरानी शासकों के अधिकार में था। सिंधु नदी का जो आसपास का क्षेत्र था वो ईरानी शासकों के कब्जे में था, वो वहां शासन करते थे। और ईरानी भाषा में जो श की ध्वनि होती है उसको ह कहा जाता है। जो भी श की ध्वनि होती है ईरानी भाषा में उसको ह कहा जाता है। तो इस तरह से क्या हुआ कि जैसे यदि हम संस्कृत का एक शब्द लिखेंगे इस तरह से, जैसे हमने इस संस्कृत का शब्द लिखा तो ये जो है अवेस्ता जो भाषा है ईरान की, जब इसमें जाता है तो ये सौ का ह हो जाता है और ये बन जाता है हफ्त। अब देखिए, हिंदी में यदि हम बोलते हैं सप्ताह, जिसमें 7 दिन होते हैं, वही शब्द जो है ईरानी भाषा में जाकर के उसे हम हफ्ता बोल देते हैं। एक हफ्ता, 2 हफ्ता, मतलब 7 दिनों का जो एक समूह है, तो इसका जो है 100 का ह में परिवर्तन हो जाता है। अब जैसे यदि हम संस्कृत का एक शब्द लें, संस्कृत का शब्द होता है असुर।
असुर। अब यदि हम इसको ईरानी में अगर इसका उच्चारण करेंगे तो ये हो जाता है आहुर, क्योंकि जो सौ है, ये वाला जो सौ है उसका ह बन जाता है, ये वाला जो सौ है इसका ये ह बन गया। इस वाले सौ का सौ जो ध्वनि है उसका ईरानी में ह उच्चारण होता है। तो इस तरह से ये असुर का आहुर हो गया। अब इसी आधार पर जो है उस समय जो था भारत का जो कुछ भाग था वो ईरानी लोगों के अधीन में था, जो सिंधु नदी के समीपवर्ती था। अतः वे इस भूभाग को हिंद या हिंद प्रदेश कहते थे। जो सिंधु नदी का क्षेत्र था उसको हिंद या हिंद प्रदेश कहते थे। लेकिन बाद में ये नाम जो था संपूर्ण भारत के लिए प्रयुक्त होने लगा। जो भारत था, जो भारत देश था, भारत देश के लिए एक नाम प्रयुक्त होने लगा, उसको हमने कह दिया हिंद, हिंद क्षेत्र, क्योंकि सिंधु नदी का जो क्षेत्र था उसको हिंद क्षेत्र कहने लगे और बाद में यह नाम जो है पूरे भारत के लिए प्रयुक्त होने लगा। इसी हिंदी शब्द में जो ये हिंद शब्द बना, इस हिंद शब्द में जो है एक प्रत्यय लगाया गया, ईक प्रत्यय। जब ये प्रत्यय इसमें लगाया गया तो इससे जो है एक नया शब्द जो बना वो बना हिंदी। इससे एक नए शब्द का निर्माण हुआ जिसे हम कहते हैं हिंदी। तो इस प्रकार से हिंदी का निर्माण हुआ। अब इस जो ये हिंदी शब्द बना, इसका अर्थ ईरानी भाषा में जो था, इसका जो अर्थ है ईरानी में, ईरानी अर्थ, इसका जो ईरानी अर्थ है वो था हिंद का या भारत का, हिंद का या भारत का, हिंद का। जो हिंदी शब्द है उसका ईरानी अर्थ हुआ हिंद का या भारत का। अब इसमें क्या हुआ, धीरे धीरे जो था ये जो शब्द था हिंदी शब्द का प्राचीन अर्थ भारत का निवासी, भारत की वस्तु या भारत के पदार्थ आदि आदि होता था। जिस तरह हिंदी शब्द भारत के निवासियों, पदार्थों आदि के लिए उपयोग में लाया जाने लगा और हिंदू शब्द इस्लाम से भिन्न वैदिक धर्म को मानने वालों के लिए प्रयुक्त होने लगा। अब क्या हुआ कि 10वीं शताब्दी से लेकर के और 12वीं शताब्दी के अंत तक हिंदी या हिंदवी शब्द किसी निश्चित भाषा के अर्थ में प्रयोग नहीं किया जाता था।
ये एक बहुत महत्वपूर्ण बात है कि जो हिन्दी शब्द था वो 10वीं और 12वीं सदी तक, ये एक आंकड़ा है, 10वीं और 12वीं सदी तक भाषा जो हम हिंदी आज भाषा है उसके लिए प्रयुक्त नहीं होता था, भाषा के लिए प्रयुक्त नहीं होता था, प्रयुक्त नहीं होता था। उसके बाद धीरे धीरे क्या हुआ, जब मुसलमानों ने साम्राज्य विस्तार किया तो उन्होंने शासित वर्ग से अपना संबंध स्थापित करने के लिए जो दिल्ली के आसपास का क्षेत्र था और उसके पास बोले जाने वाली भाषा को अपना लिया। जो दिल्ली का क्षेत्र था उसे अपना लिया और वहां की भाषा को भी अपना लिया, जिसे मुसलमान शासक हिंदी या हिंदवी कहने लगे। और बाद में क्या हुआ, हिंदी या हिंदवी उसको कहने लगे। और कालांतर में यह शब्द इतना व्यापक हुआ और इस प्रकार से फैला और हिंदुओं ने भी इसे स्वीकार कर लिया। यद्यपि वे संस्कृत से भिन्न इस भाषा को भाखा कहते थे और उन्होंने इसको स्वीकार किया। और कालांतर में यही जो हिंदी शब्द था वो एक भाषा के लिए प्रयुक्त होने लगा और इस तरह से हिंदी भाषा ये जो शब्द बना इस तरह से ये अस्तित्व में आया, इसकी व्युत्पत्ति इस प्रकार से हुई। हिंदी जिस भाषा धारा के विशिष्ट और कालिक रूप का नाम है उसका भारत में प्राचीनतम रूप संस्कृत है। हिंदी की उत्पत्ति कहाँ से हुई? संस्कृत से। जो मूल भाषा है वो है संस्कृत की।
स्वागत है आपका मेरे YouTube channel संवाद Live पर।
संस्कृत संस्कृत जो है भाषाओं की जननी है, सभी भाषाओं की।
वीडियो share
उसका भारत में प्राचीनतम रूप का जो है संस्कृत है। संस्कृत का काल मोटे रूप में यदि हम देखें तो ये आता है 1500 ईस्वी पूर्व से, 1500 ईस्वी पूर्व से 500 ईस्वी पूर्व तक। संस्कृत का काल 500 ईस्वी पूर्व तक ये संस्कृत का काल माना जाता है। अब संस्कृत की भाषा के भी जो है इसके दो रूप आ जाते हैं। इसमें आता है पहला वैदिक संस्कृत, इसमें जो है हमारा पहला वैदिक, और इसी में जो है दूसरा आ जाता हमारा लौकिक संस्कृत। अब जो संस्कृत भाषा का हमारा दूसरा रूप आता है वो आता है लौकिक संस्कृत। लौकिक संस्कृत। इस वाले काल में जो है चार वेदों की रचनाएं हुई वैदिक काल में, और ब्राह्मण ग्रंथ, आरण्य ग्रंथ और उपनिषदों का ये काल रहा। और लौकिक संस्कृत के यदि हम ग्रंथों में आए तो इसमें रामायण और महाभारत ये उस समय के प्रमुख महाकाव्य थे। रामायण और महाभारत ये लौकिक संस्कृत के अंतर्गत आते हैं। और इसमें आते हैं चतुर्वेद। चतुर्वेद और भी जो आगे का साहित्य है वो इसके अंतर्गत आते हैं। अब कालांतर में क्या हुआ कि संस्कृतकालीन बोलचाल की भाषा विकसित होते होते 500 ईस्वी के पूर्व के बाद प्रवृत्ति काफी बदल गई और जिसे पाली के नाम से अभिहित किया गया। अब इसी संस्कृत से क्या हुआ, बाद में एक नई भाषा बनी जिसे हमने बोल दिया पाली। इससे बनी पाली और पाली के नाम से यह प्रसिद्ध हुई। और पहली ईस्वी तक आते आते लोक व्यवहार की भाषा में और परिवर्तन हुआ और जो प्रथम ईस्वी से और 500 ईस्वी तक इसका रूप प्राकृत के नाम से जाना गया। पाली से बनी फिर प्राकृत, ये नई भाषा बनी प्राकृत। और प्राकृत के नाम से जब यह प्रसिद्ध हुई तो मध्यकालीन भारतीय आर्य भाषाओं का जो तीसरा जो काल था उसको दिया गया अपभ्रंश काल। प्राकृत के बाद आई अपभ्रंश, ये भी एक भाषा का रूप था, अपभ्रंश भाषा यह आई। और अपभ्रंश का काल जो है मोटे रूप पर यह आता है, ये जो समय है 500 से 1000 ईस्वी तक, 1000 ईस्वी तक आता है। इसका जो इसकी समय सीमा है वो 500 से 1000 ईस्वी तक। अब बाद में क्या हुआ कि जो अपभ्रंश भाषा थी उसको साहित्यिक गरिमा भी प्राप्त हुई तथा इसके देशगत विभेदों के रूप में प्रादेशिक भाषाओं जैसे हिंदी, पंजाबी, सिंधी, गुजराती, मराठी, बांग्ला, असमी, उड़िया और लहंदा आदि का जन्म हुआ। इसी अपभ्रंश से जो है फिर क्या बनी, हिंदी और उसकी जो सहायक भाषाएं हैं उनका निर्माण हुआ, उनकी रचनाएं हुई, हिंदी आदि भाषाएं, हिंदी आदि जो है इसी से बढ़ी। इस प्रकार हिंदी के विकास में जो है कौन कौन सी भाषाएं हम देखते हैं। पहला वैदिक संस्कृत, फिर उसके बाद हमारा दूसरा आता है लौकिक संस्कृत, और तीसरा फिर आता है पाली, प्राकृत और अपभ्रंश भाषा। तो इस तरह से हिंदी की उत्पत्ति और संस्कृत के साथ उसके संबंध को हमने इस पाठ में दर्शाया है कि किस तरह से संस्कृत से चलते चलते हिंदी का निर्माण हुआ और हिंदी शब्द की उत्पत्ति कैसे हुई। तो आप सभी लोगों का बहुत बहुत धन्यवाद।
इस वीडियो को अपने दोस्तों के साथ जरूर शेयर कीजिएगा और इस वीडियो में कमेंट करके हमें लाजमी तौर पर बताइएगा कि आने वाले वक्त में आप किस तरह की वीडियोस देखना पसंद करते हैं। और अगर आपने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो फौरन सब्सक्राइब कीजिए, साथ ही बेल आइकॉन पर क्लिक करें ताकि मजीद आने वाली वीडियो जो हम वक्तन फवक्तन आपके लिए इस चैनल पर अपलोड करते हैं वो आपको वक्त पर मिलती रहे और आप उनसे मुस्तफीद होते रहें। अगली वीडियो तक हमें दीजिए इजाजत, अपना ख्याल रखिएगा।
ताज़ा तरीन अपलोड्स की नोटिफिकेशन हासिल करने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और साथ में दिए गए घंटे के निशान को दबाना ना भूलें।